C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर चौरानवे, Sabaq तेरह। बकरी ने दो गाँव खा लिए।
एक मर्तबा शाहजहां बादशाह अपने मुसाहबों के साथ जंगल में शिकार खेल रहा था। अचानक उसे एक हिरन नज़र आया। उसने हिरन के पीछे घोड़ा डाल दिया। हिरन छलांगे मारता हुआ चला जा रहा था और घोड़ा आंधी और तूफ़ान की तरह उसका पीछा कर रहा था। इस भागदौड़ में मुसाहब न जाने कहाँ खो गए। बादशाह अकेला रह गया। गर्मी की चिलचिलाती दोपहर थी। बादशाह को सख्त प्यास लग रही थी। वो इधर-उधर घोड़ा दौड़ाने लगा कि कहीं पानी नज़र आ जाए। अचानक उसे एक झोपड़ी नज़र आई। अंदर कोई है? बादशाह ने नज़दीक जाकर आवाज़ दी। एक बूढ़ा जो देखने से चरवाहा लगता था, झोपड़ी से बाहर आया। बादशाह बोला, मैं एक शिकारी हूँ। सख्त प्यास लगी है, पानी पिलाओ। अंदर आ जाओ भाई, तुम्हारी प्यास ज़रूर बुझेगी, बूढ़े ने कहा। बादशाह झोपड़ी में दाखिल हो गया। मैं अभी आता हूँ, चरवाहे ने कहा और बाहर चला गया। थोड़ी देर में मिट्टी के प्याले में वो बकरी का दूध लेकर वापस आया। बादशाह ने ताज़ा और मीठा दूध पिया। प्यास बुझ गई। बादशाह ताजगी महसूस करने लगा।
सफ़ा नंबर पिचानवे।
मैं तुमसे बहुत खुश हूँ और तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ, बादशाह ने प्याला वापस करते हुए कहा। इनाम काहे का, ये तो मेरा फ़र्ज़ था, बूढ़ा बोला। नहीं, तुम्हें इनाम ज़रूर मिलेगा। तुम्हें दो गाँव जागीर में दिए जाते हैं। लाओ कागज़, उस पर लिख दूँ। कागज़ लेकर दिल्ली चले जाना और बादशाह को दिखा देना, वो तुम्हें दो गाँव दे देगा। बूढ़े की आँखें हैरत से फट गईं। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। मेरे पास कागज़ कहाँ? बूढ़ा बोला। बादशाह ने पीपल का एक बड़ा सा पत्ता उठा लिया और उस पर लिखकर बूढ़े को देते हुए कहा, लो, ये बादशाह की खिदमत में पेश कर देना।
सफ़ा नंबर छियानवे।
बूढ़ा दो गाँव के ख्याल में मगन था। सोच रहा था कि अब तो मजे आ जाएँगे। बस यही सोचते सोचते वो लेट गया, पत्ता फर्श पर रख दिया और ऊँघने लगा। अचानक वो तड़प कर उठ गया। एक बकरी वही पत्ता खा रही थी। हाय, तूने दो गाँव खा लिए! वो दर्दनाक आवाज में चीखा।
मैं बर्बाद हो गया, मैं लुट गया। बहुत देर तक वो बच्चों की तरह से सकता रहा। फिर सोचा, दिल्ली जाकर बादशाह को सारी दास्तान सुनाई जाए। हो सकता है बादशाह को तरस आ जाए और वो उसे दो गाँव बख्श दे। दिल्ली पहुंचकर उसने बार बार कोशिश की कि बादशाह से मिले, मगर किसी ने किले में न घुसने दिया। पहरेदारों ने हज़ार बार डांट फटकार कर भगा दिया। अब तो उसकी हालत खराब हो गई। पागलों जैसा हो गया और दिल्ली की सड़कों पर चिल्लाता फिरता, बकरी ने दो गाँव खा लिए, मैं बर्बाद हो गया। लोग उसे पागल समझकर हँसते थे। बच्चे कंकरियाँ मारते, मगर वो बस यही रट लगाता रहता, बकरी ने दो गाँव खा लिए, मैं बर्बाद हो गया। दिल्ली में लाल किले के सामने ही जामा मस्जिद है। बादशाह हर जुमे को वहाँ नमाज़ पढ़ने जाया करता था। रास्ते के दोनों तरफ़ लोग बादशाह के दीदार के लिए खड़े हो जाते थे। चरवाहा भी उसी रास्ते पर जाकर खड़ा हो गया। ज्यों ही बादशाह नज़दीक से गुजरा, चरवाहे की आँखें फटी की फटी रह गईं।
सफ़ा नंबर सत्तानवे।
वो तो वही शख्स था जिसे उसने दूध पिलाया था। प्यासा शिकारी, वो बादशाह निकला। बूढ़ा बेख्तियार चीख उठा, बकरी ने दो गाँव खा लिए, मैं बर्बाद हो गया। बादशाह के बढ़ते हुए कदम ठहर गए। उसने बूढ़े की तरफ़ देखा और जैसे उसे उस दिन का वाकया याद आ गया। उसने मुस्कुराकर कहा, नमाज़ के बाद हमसे मिलो। नमाज़ के बाद लोगों ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। बूढ़ा देख रहा था, बादशाह के हाथ भी उठे हुए थे। उसने एक शख्स से पूछा, भला बादशाह किससे क्या मांग रहा है? उसे किस चीज़ की कमी है? उस शख्स ने बताया, बादशाह अपने खुदा से दुआ मांग रहा है, उस खुदा से जिसने उसे बादशाह बनाया है। बादशाह, फकीर, छोटे बड़े सब उससे मांगते हैं। बूढ़ा गहरी सोच में डूब गया। बादशाह भी खुदा से मांग रहा है, मैं भी क्यों ना उसी से मांगूं? बादशाह के सामने हाथ क्यों फैलाऊं? वाह, मैं जाता हूँ, जो बादशाह को देता है वही मुझे भी देगा।
सफ़ा नंबर अट्ठानवे। मश्क, लफ्ज और मानी।
मुसाहब,
बादशाह के दरबारी।
जागीर,
वो ज़मीन या गाँव जो बादशाहों या नवाबों की तरफ़ से दी जाए।
फर्श,
ज़मीन।
दर्दनाक,
दर्द से भरा हुआ।
बख्श देना,
दे देना, दान कर देना।
दीदार,
मुलाकात, दर्शन।
आँखें फटी की फटी रह जाना, मुहावरा,
हैरत ज़दा रह जाना।
बेइख्तियार,
बेकाबू।
गौर कीजिए।
घर आए मेहमान से इज़्ज़त से पेश आना चाहिए और उसकी खातिर तवाज़े करनी चाहिए।
नेकी का बदला नेकी होता है।
असल देने वाला खुदा है, वही बादशाह और फ़कीर सबको देता है, इसलिए सबको उसी से मांगना चाहिए।
सफ़ा नंबर निन्यानवे। सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, बादशाह की प्यास किसने और किस चीज़ से बुझाई?
दो। बादशाह ने बूढ़े चरवाहे को इनाम में क्या दिया?
तीन, बूढ़ा चरवाहा दर्दनाक आवाज़ में क्यों चीखा?
चार। बूढ़ा चरवाहा किस बात की रट लगाता था?
पाँच, बूढ़ा चरवाहा बादशाह से मिले बगैर वापस क्यों आ गया?
खाली जगहों को दिए हुए लफ्जों से पुर कीजिए।
जागीर, बादशाह, मुसाहब, डांट, दीदार, दूध।
एक, इस भाग दौड़ में खाली जगह न जाने कहाँ खो गए।
दो, थोड़ी देर में मिट्टी के प्याले में वो बकरी का खाली जगह लेकर वापस आया।
तीन, तुम्हें दो गाँव खाली जगह में दिए जाते हैं।
चार, पहरेदारों ने हर बार खाली जगह फटकार कर भगा दिया।
पाँच, रास्ते के दोनों तरफ़ लोग खाली जगह के खाली जगह के लिए खड़े हो जाते थे। मिसाल के मुताबिक लफ्जों को लिखिए।
मिसाल, चीज़, चीज़ें, चीज़ों।
आँख, खाली जगह। आवाज़, खाली जगह। सफ़ा नंबर सौ। बकरी, खाली जगह। खुशी, खाली जगह। मिठाई, खाली जगह। पत्ता, खाली जगह। मिसाल के मुताबिक जोड़ मिलाइए।
सनसनाती, चिलचिलाती, कड़कड़ाती, लहलहाती, झमझमाती।
सर्दी, फ़सलें, बूंदें, हवा, धूप। यहाँ मिसाल के तौर पर सनसनाती को हवा से जोड़ा गया है तो नया लफ्ज बना सनसनाती हवा। इसी तरह आगे भी जोड़िए। पढ़िए, समझिए और लिखिए।
एक दिन आपकी अम्मी स्कूल आती हैं। कुछ दूर तीन लड़कियाँ खड़ी हैं। वो जानना चाहती हैं कि उनमें से फरहत कौन है। आप फरहत की पहचान बताते हुए जवाब देंगे कि वो लंबी और गोरी जिसने दो चोटियाँ बाँध रखी हैं, फरहत है।
लंबी, गोरी और दो चोटियाँ, ये अल्फाज सिफत को ज़ाहिर करते हैं।
सफ़ा नंबर 101।
ऐसे अल्फाज जिनसे किसी इस्म की अच्छाई या बुराई ज़ाहिर हो, उन्हें सिफत कहते हैं।
इसके अलावा भी सिफत की कई किस्में हैं, जैसे हमारे घर में दो लीटर दूध आता है।
अम्मी जान ने गरीब लोगों को खैरात दी।
लीमू खट्टा है।
तीसरा बस्ता मेरा है।
वो फौजी बहुत बहादुर है।
अम्मी ने सौ रुपए दिए।
आपने सुना कि इन जुमलों में कई सिफतों का पता चलता है। यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। इन तस्वीरों की सही सिफत लिखिए।
सफ़ेद, छोटे, मोटा, खूबसूरत, बूढ़ा, ताज़ा।
यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। इन तस्वीरों में एक मोटा लड़का, कई छोटे बच्चे, एक बकरी, एक बूढ़ा आदमी, एक कटोरे में दूध और एक फूल दिखाया गया है। इन तस्वीरों के सामने उनकी सही सिफत भरिए। सफ़ा नंबर 102। किसने क्या कहा, उनका कोई एक जुमला उनके सामने लिखिए। इस कहानी को मुख्तसरन अपने अल्फाज में लिखिए। सफ़ा नंबर 103। यहाँ तस्वीरों में कुछ जंगली जानवरों की तस्वीरें हैं और कुछ पालतू जानवरों की। उन्हें दिए गए खानों के मुताबिक लिखिए। खाने हैं जंगली जानवर और पालतू जानवर। दिए हुए लफ्ज़ों को सही खानों के मुताबिक लिखिए। एक खाना इस्म के लिए है, दूसरा खाना ज़मीर के लिए है और तीसरा खाना फ़ेल के लिए है। अल्फाज हैं शाहजहां, खेलना, वो, बकरी, डालना, इस, जंगल, मारना, हिरन, तुम, घोड़ा, करना, दौड़ना, ये, आंधी, आना, पानी, जाना, मुझे, लिखना, मैं, उसे, देना, झोंपड़ी, वही, चरवाहा, तुम्हें। सफ़ा नंबर 104। यहाँ पर कुछ तस्वीरें दी गई हैं जिनमें एक बकरी, एक हिरन, एक घोड़ा, एक ज़ेबरा और एक मोर है। इन तस्वीरों को पहचानिए और उनके नाम उनके सामने लिखिए। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगडो, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़, एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी, पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.